और एक और बैच है जिसका आप लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे, आ, ये स्पोकन बैच है, बट ये VOD Batch है, रिकॉर्डेड बैच है। और जिसको सही मायने में स्किल डेवलप करनी है उसको चीज़ें अपने ही प्रैक्टिस करनी होती हैं। तो क्योंकि यूट्यूब सेशंस हैं यहाँ पे तो लाइव मैं अभी नहीं लेके आ पाया, बट आप में से जो भी लोग अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर करना चाहते हैं, अपनी प्रोनाउंसिएशन, स्पीकिंग, इसमें बड़ी सारी बातें, बड़े सारे गुर सिखाए गए हैं, छोटे छोटे में लिखा हुआ है। सबसे पहले वही identifying challenges in spoken English. अगला पॉइंट है how to improve your listening skill, because speaking तब बेहतर होती है जब आप एक अच्छे लिसनर होते हैं। जब आप अच्छे लिसनर हैं then you can focus on pronunciation, diction, vocal intonation, vocal energy, voice modulation, projection of voice, and then you become a prominent speaker, right? तो अगर सही मायने में अंग्रेजी बेहतर तरीके से बोलनी है तो ये बैच आपके लिए बहुत कारगर होगा। Master the art of pronunciation, diction, vocal intonation, energy, role of apt vocabulary in effective speaking, right, उसका क्या रोल है। फिर role of grammar and punctuation in effective speaking, जो मैं आपको सुबह एडिटोरियल में भी बताता हूँ कि जो लंबे सेंटेंसेज हैं वहाँ पे पंक्चुएशन का बड़ा रोल होता है। इसीलिए आपको ये पूछ रहा हूँ कि क्या एडजेक्टिव क्लॉज है, क्या नाउन फ्रेज है, क्या एडवर्बियल क्लॉज है, because if you are not very sure about the structure of the sentence, you will read out those lengthy sentences in a monotonous manner and that's pretty boring. और सामने वाला ना बहुत जल्दी पुट ऑफ हो जाता है, उसको हमारी औकात का पता लग जाता है। और इसी चक्कर में तो हम में से ज़्यादातर लोग बोलते नहीं है कि बोलेंगे तो पोल खुल जाएगी, तो भाई कब तक बचोगे आप? Either you are preparing for government exams or otherwise, you wherever you are working, you have to work with the people only. लोगों के साथ ही तो काम करना है हमें, और लोगों के साथ काम करना है मतलब क्या, आपको कम्युनिकेट करना है। So if you are good at communication, वो डेफिनेटली आपको हमेशा एक अपर हैंड देगा, ठीक है। चाहे आप एक गवर्नमेंट ऑफिशियल के तौर पे काम करें या प्राइवेट सेक्टर में काम करें, काम तो कहीं भी करना ही है, लोगों के साथ करना है। आप चमकते हैं जब आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर होती हैं। और दुनिया भर की जो भी स्टडीज़ हैं वो हमेशा यही कहती हैं कि जो आपके पर्सनल ग्रोथ या करियर ग्रोथ में सॉफ्ट स्किल्स का जो योगदान है, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के ये आंकड़े हैं, 80% जो रोल है वो आपकी सॉफ्ट स्किल्स का है। हार्ड स्किल्स का रोल करीब करीब 20% होता है। हार्ड स्किल्स का मतलब आपका जो सब्जेक्ट का नॉलेज है, वो नॉलेज बता पाओगे तब तो सामने वाले को पता लगेगा या आपको मौके देगा। तो हमारी इस प्रिपरेशन में डेफिनेटली हमारे हिंदी बेल्ट के बहुत सारे बच्चे होते हैं और उनकी पढ़ाई लिखाई भी अच्छी होती है, कई बार बेहतर तरीके से पढ़ते हैं, but when it comes to communication, and I have seen these things visibly, चाहे वो मेरे कैट के बैचेस के ज़माने में बात हो या बैंकिंग एसएससी Mukherjee Nagar में ऑफलाइन के ज़मानों में, those students who come from you know different areas, जो दिल्ली से नहीं हैं, वो बहुत बार अच्छे होते हुए पढ़ने में हिचकते थे बोलने में। उनको लगता है यार मेरी इज्जत मतलब जो बचा के रखी है ना वो बची नहीं रहेगी, तो कब तक वो मुझे बड़ा बुरा सा लगता है कि बच्चा अच्छा है, बच्ची अच्छी है, ये आ, ये क्योंकि हम, मेरे लिए तो आप एक माइंड हैं, एक इंडिविजुअल हैं, और एक कोच के तौर पर मैं डेफिनेटली चाहूँगा कि आप अपना बेस्ट निकाल के दें।
सो, बच्चे जो हैं वो एसएससी के साथ बैंकिंग, इंश्योरेंस सेक्टर, हर तरह के एग्जाम देते हैं और बैंकिंग फील्ड के अंदर या मैनेजमेंट फील्ड के अंदर ये बिल्कुल मैंडेटरी है, you have to face interviews and GDs. तो कुछ बयालीस घंटे की ये क्लास है, पूरा कोर्स है ये। बयालीस घंटे में करीब करीब बारह घंटे तो मैंने सिर्फ इंटरव्यू और जीडी के बारे में बहुत डिटेल्ड मैनर में बात की है। तो वो क्लासेस भी आपके लिए बहुत यूजफुल होंगी। आप चाहे टीचिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, केवीएस हुआ, राइट, या आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, मैनेजमेंट फील्ड की तैयारी कर रहे हो, जहां भी आपको इंटरव्यू फेस करना है, even if you are working in some other sector, lots of working people get enrolled in this batch. बहुत बारी करियर में आगे बढ़ने में कम्युनिकेशन एक बड़ा रोल प्ले करता है, वहां पे उन्हें दिक्कत होती है, प्रमोशन नहीं मिल पाते लोगों को, right, because communication is a big challenge for them. तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव होंगी। तो इसका मतलब कि अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो भी बहुत काम का है। Interview, group discussion, case studies on interviews and GDs, वो भी डिस्कस करी हैं अपने स्टूडेंट्स की, जो सफल स्टूडेंट्स हैं, कि कैसे सवालों का जवाब दिया जाता है, राइट। आपका वही टेम्पलेट वाले आंसर होते हैं ना। So every person is different, उनकी स्ट्रेंथ, वीकनेस, हॉबीज, इंटरेस्ट अलग अलग होंगे और वो तभी बता पाओ पाओगे आप जब आप अपने आप को खुद जानते हो। तो इवन अभी जब सिलेक्शन के बाद बच्चे कॉल भी करते हैं, अभी जैसे I B P S P O का इंटरव्यू हुआ था, एस बी I P O का पीछे चल रहा था, तो जो अपने सेलेक्टेड बच्चे हैं जब वो कॉल करते हैं तो मैं उनसे आराम से बात करता हूँ, टीम नंबर दे देती है, बीस पच्चीस मिनट बात होती है, उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछता हूँ, तब उनके सवालों के जवाब गढ़ने में उनको मदद करता हूँ और फिर वो सिलेक्शन लेके आते हैं। आप अगर वही रटे रटाए जवाब व्हाट्स योर स्ट्रेंथ बोल दो, वहाँ पे ऑनेस्ट, हार्ड वर्किंग, पकड़ के धो दिए जाते हैं हम। फिर वहाँ पे पकड़ के ढूंढना शुरू करते हैं, यहाँ ऑनेस्ट थे तुम, हैं, तुम्हारे नंबर इतने आए, पढ़ाई लिखाई में ईमानदार थे, तो हम हम रटे रटाए जवाब देते हैं। अच्छा इंटरव्यूअर होगा, अच्छी जगह पे जाओगे, वो आपको धो देगा। तो किस तरीके से आप अपने आंसर्स को फ्रेम करें, बहुत कुछ इनपुट्स हैं यहाँ पे, बहुत सारे सोर्सेज की बात करिए जहां से आप मदद लेकर के चीज़ों को इंप्रूव कर सकते हैं। तो छः महीने की वैलिडिटी है, पर्याप्त समय है। वैसे बयालीस घंटे हैं, आप चाहो तो पंद्रह दिन में भी देख के ख़त्म कर सकते हो। और जो चीज़ें आपको बताई गई हैं उन पर काम करना शुरू करें, you will definitely become a prominent speaker, prominent communicator. और इसमें हर तरह के कम्युनिकेशन की बात हुई है। पब्लिक स्पीकिंग में अलग तरह की स्किल्स चाहिए होती है, वन ऑन वन कम्युनिकेशन में अलग तरह की स्किल्स चाहिए, जीडी के लिए अलग तरह की स्किल्स चाहिए। तो बहुत कुछ डिटेल्ड मैनर में डिस्कस किया है। बॉडी लैंग्वेज का पूरा साइंस यहाँ पे डिस्कस्ड है, जो आपके एटिकेट्स हैं, बॉडी लैंग्वेज है, वो सब कुछ यहाँ पे डिस्कस्ड है। तो यहाँ आप देखो बॉडी लैंग्वेज एंड एटिकेट्स, हाथ कैसे मिलाना है, चलना कैसे है, बोलना कैसे है, उठना कैसे है, बिकॉज कम्युनिकेशन में जो आपके नॉन वर्बल क्यूज हैं उनका ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। We have seventy muscles in our face that can create seven thousand kinds of expression and we don't know them, right? तो आपकी आवाज़ का कंपन, आपकी फिजिटिंग बहुत कुछ बयां कर जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे इंप्रूव होंगी। बहुत ही कम फीस में बहुत ज़्यादा मटेरियल है, उसको खा लो, पचा लो, प्रैक्टिस में डाल लो, आप ज़िंदगी भर याद रखोगे, ठीक है।